हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में दोस्तों हमने विज्ञान के बानवे प्रश्नों को डिस्कस किया था। इस वीडियो में दोस्तों हम विज्ञान के तिरानवे प्रश्न से प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। यदि दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं यहाँ पे प्रश्न नंबर तिरानवे से। एक कूलाम प्रति सेकंड किसके बराबर होता है? तो दोस्तों एक कूलाम जो प्रति सेकंड होता है वो किसके बराबर होता है? एक एम्पियर के बराबर होता है। जैसा कि दोस्तों हम जानते हैं कि धारा आई बराबर होता है क्यू बटा क्या होता है, टी होता है। धारा बराबर होता है आवेश बटा समय होता है। तो आवेश का मात्रक कूलाम हो गया, समय का मात्रक सेकंड हो गया। तो यहाँ पे होगा दोस्तों कि एक कूलाम प्रति सेकंड जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, एक एम्पियर के बराबर हो जाएगा। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं, धारा कहते हैं। किसी परिपथ में एक कूलाम आवेश को एक सेकंड तक प्रवाहित करने पर एक एम्पियर की धारा प्राप्त होती है। एम्पियर जो होता है वो विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है। धारा बराबर होता है आवेश बटा समय। इसका यह मतलब दोस्तों अगर इनका मात्रक निकालेंगे तो एक एम्पियर बराबर हो जाएगा एक कूलाम प्रति सेकंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 94 है दोस्तों। एक पिकोमीटर जो है वो किसके बराबर होता है? तो दोस्तों एक पिकोमीटर जो होता है वो दस घाते माइनस बारह मीटर के बराबर होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर पंचानवे है। एक जूल जो है दोस्तों किसके बराबर होगा? तो दोस्तों हम जानते हैं कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल होता है, और W बराबर क्या होता है, F इंटू डी होता है। तो दोस्तों बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, और दूरी का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है। तो एक जूल दोस्तों किसके बराबर होगा, एक न्यूटन और मीटर के बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों पहला वाला इसका उत्तर सही हो जाएगा। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। यदि एक न्यूटन बल किसी वस्तु का बल की दिशा में एक मीटर का विस्थापन हो तो किया गया कार्य एक जूल कहलाता है। इसका यह मतलब हुआ दोस्तों एक जूल जो है वो एक न्यूटन मीटर के बराबर होता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 96 है। एक विशेष घर में पाँच दिनों में सौ इकाइयों की खपत है। यदि ऊर्जा को जूल में बदल दिया जाए तो कितनी ऊर्जा खपत होगी? तो दोस्तों हम जानते हैं कि एक किलोवाट घंटा में कितना जूल होता है, तीन दशमलव छः गुणते दस घाते छः जूल होता है। अब यहाँ पे बिजली ख-, की खपत कितनी हुई दोस्तों, सौ इकाई खपत हुआ है। तो क्या करेंगे, सौ का इसमें गुणा कर देंगे। तो दोस्तों सौ का इसमें गुणा कर देंगे, यहाँ पे छः घात है और यहाँ पे दो घात है, तो कितनी घात हो जाएगा, आठ घात हो जाएगा। तो गुणा करने पर कितना आ जाएगा, तीन दशमलव छः गुणते दस घाते आठ जूल आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 97 है दोस्तों। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो दोस्तों हाइग्रोमीटर से जो है आर्द्रता को मापा जाता है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों।
वायुमंडल की आर्द्रता को किससे मापा जाता है? हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। वस्तु का ताप मापा जाता है दोस्तों थर्मामीटर से। द्रवों का घनत्व मापा जाता है हाइड्रोमीटर से। ऊष्मीय विकिरण को मापा जाता है बोलोमीटर से। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 98 है, कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर की ओर वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पेरिस्कोप, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर 99 है। प्रश्न नंबर 99 ये है दोस्तों कि वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किसका उपकरण का प्रयोग करते हैं? बैरोमीटर का प्रयोग करते हैं। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। बैरोमीटर एक वायु दाब मापी यंत्र होता है जिसके द्वारा वायुमंडल के दबाव को मापा जाता है। वायु दाब को मापने के लिए बैरोमीटर में पानी, हवा अथवा पारा का प्रयोग किया जाता है। और बैरोमीटर का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? टॉरिसेली ने किया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर सौवां है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापन के लिए किया जाता है? तो दोस्तों वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? बैरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों सूर्य को देखने के लिए हेलियोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। सूर्य को देखने के लिए हेलियोस्कोप यंत्र का प्रयोग किया जाता है। टेलीस्कोप जिसे दूरदर्शी कहते हैं वह प्रकाशीय उपकरण है जिसका प्रयोग दूर स्थित वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। अल्टीमीटर क्या होता है दोस्तों? अल्टीमीटर ऊंचाई मापक यंत्र है जिसका उपयोग विमानों में किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 102 है, विभवांतर को मापने के लिए डैश उपकरण का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों विभवांतर को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? वोल्ट मीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 103 है, विभवांतर को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वोल्ट मीटर। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 104 है, सर्किट में बिजली के प्रवाह का पता लगाने हेतु तो निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों सर्किट में बिजली के प्रवाह का पता लगाने के लिए गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखें दोस्तों, प्रश्न नंबर यहाँ पे 105 है, एक सॉफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? एक सॉफ्ट की आवर्तन गति को निर्धारित करने के लिए टैकोमीटर का प्रयोग किया जाता है। इसका दोस्तों यहाँ पे कुछ व्याख्या पढ़ लेते हैं। स्पीडोमीटर का प्रयोग कहाँ करते हैं? स्पीडोमीटर का प्रयोग दोस्तों मोटर गाड़ियों की गति को मापने के लिए करते हैं। एनिमोमीटर का प्रयोग कहाँ किया जाता है? पवन के वेग को मापने के लिए किया जाता है। क्रोनोमीटर का प्रयोग जलयान में सही समय का पता लगाने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, विभवमापी जिसे पोटेंशियोमीटर कहते हैं, विभवमापी मूलतः एक है, क्या है दोस्तों? मापन उपकरण है।
इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। विभव मापी एक मापन उपकरण यंत्र है। यह न केवल विभवांतर मापने के लिए उपयोग होता है, बल्कि इसकी सहायता से अज्ञात प्रतिरोध तथा विद्युत धारा की भी मापा जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर 107 है, इनमें से किस उपकरण से विद्युत धारा को मापा जाता है? तो दोस्तों विद्युत धारा को मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? अमीटर का प्रयोग करते हैं। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। अमीटर या ए मीटर किसी परिपथ की किसी शाखा में बहने वाली विद्युत धारा को मापने वाला यंत्र है। बहुत कम मात्रा वाली धाराओं को मापने के लिए मिली अमीटर या माइक्रो अमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर 108 है, अमीटर। अमीटर को दोस्तों कहाँ जोड़ा जाता है? दोस्तों परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ये भी सही है। दूसरा क्या है, अमीटर में निम्न वैद्युतिक प्रतिरोध होना चाहिए, ये भी सही है। तीसरा क्या है दोस्तों, अमीटर कम विद्युत खींचता है, ये भी सही है। तो तीनों जो है सही है, तो उपयुक्त में से सभी। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर 109 है, किसको मापने के लिए स्टैलाग्मोमीटर का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों पृष्ठ तनाव को मापने के लिए स्टैलाग्मोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 110 है, ओडोमीटर एक ऐसा उपकरण है जिसका उपयोग गाड़ियों में डैश मापने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों ओडोमीटर का प्रयोग जो होता है वो दूरी को मापने में किया जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर 111 है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी मापन उपकरण एक क्षेत्र मीटर है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा पिटाट ट्यूब। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न नंबर 112 है, टैकोमीटर डैश का मापन करता है। तो दोस्तों टैकोमीटर किसका मापन करता है? गतिपालक चक्र फ्लाई व्हील की घूर्णात्मक चाल को मापन करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न नंबर 113 है दोस्तों, टैकोमीटर का प्रयोग क्या मापता है? टैकोमीटर का प्रयोग जो होता है दोस्तों वो चक्कर प्रति मिनट मापता है, जिसे कहते हैं आरपीएम कहते हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 114 है, मल्टीमीटर में होता है। तो दोस्तों मल्टीमीटर में क्या होता है? वोल्ट मीटर, करंट मीटर और ओम मीटर तीनों होता है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। मल्टीमीटर या बहुमापी एक ऐसा उपकरण है जिससे कई भौतिक राशियों को मापा जा सकता है, जैसे धारा को, वोल्टेज को, रेजिस्टेंस को और निरंतरता को। आजकल डिजिटल मल्टीमीटर का भी प्रयोग हो रहा है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर 115 है, रिएक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से क्या गलत है? रिएक्टर पैमाने के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन दोस्तों गलत है? तो पहला कथन देखते हैं, इसे 1935 में चार्ल्स रिएक्टर और गुटेनबर्ग द्वारा विकसित किया गया था। पहला वाला ऑप्शन सही है दोस्तों। दूसरा देखते हैं, यह एक लघुगणीय पैमाना है, ये भी सही है दोस्तों। तीसरा देखते हैं, इसे भूकंप मापी के द्वारा नापा जा सकता है, तीसरा भी सही है दोस्तों। चौथा देख लेते हैं, रिएक्टर पैमाने पर 8 से 9 की तीव्रता का अर्थ होता है हल्का भूकंप, ये जो कि दोस्तों गलत है। तो चौथा वाला ही ऑप्शन जो है गलत है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, प्रश्न नंबर 116 है, तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों तरल पदार्थ के घनत्व को मापने के लिए हाइड्रोमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 117 है, पानी के अंदर की वस्तुओं का पता लगाने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो दोस्तों पानी के अंदर की वस्तुओं को पता लगाने के लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है।
अब दोस्तों इनकी हम व्याख्या पढ़ लेते हैं। जैसे कभी कभी एग्जाम दोस्तों पूछता है कि सोनार का जो है पूरा नाम बताइए, तो सोनार का पूरा नाम होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग होता है। अगला देखते हैं दोस्तों लेजर। लेजर का भी दोस्तों फुल फॉर्म पूछता है, तो लेजर का फुल फॉर्म क्या होता है? Light amplification by stimulated emission of radiation होता है। अगला देखते हैं दोस्तों रडार। रडार का भी दोस्तों फुल फॉर्म पूछता है, तो रडार का फुल फॉर्म क्या होता है? रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग होता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, प्रश्न नंबर 118 है, जहाज़ों में क्या मापने के लिए इको लो, लोकेशन का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जहाज़ों में पानी की गहराई को मापने के लिए इको लोकेशन का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर 119 है, दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए कौन सा उपकरण उपयोगी होता है दोस्तों? तो दोस्तों दूध के घनत्व को निर्धारित करने के लिए लैक्टोमीटर उपकरण जो है उपयोगी होता है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं। द्रवों का आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है हाइग्रोमीटर से, दूध की शुद्धता या घनत्व मापा जाता है लैक्टोमीटर से, वायुमंडलीय दाब मापा जाता है बैरोमीटर से और तापमान को मापा जाता है थर्मामीटर से। अगला प्रश्न दोस्तों, प्रश्न नंबर 120 है, ऑटोमोबाइल में यात्रा की दूरी को मापने के लिए निम्न में से किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? ओडोमीटर का प्रयोग किया जाता है। इसकी व्याख्या पढ़ लेते हैं दोस्तों। वाहनों द्वारा चली गई दूरी को किससे मापा जाता है? ओडोमीटर से मापा, मापा जाता है। वायुयान की गति को किससे मापते हैं? टैकोमीटर से मापते हैं। वाहनों की गति को किससे मापते हैं दोस्तों? स्पीडोमीटर से मापा जाता है। और दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि समुद्र की गहराई मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।